2024 की तैयारी को लेकर के पुराने पुराने फाइल निकलने शुरू हो गए हैं। तो एक तरफ जहां भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लग रहे हैं कि वो 2024 के चुनाव में उतरने से पहले अपने विरोधियों को समाप्त करना चाहती है, तो भारतीय जनता पार्टी हाथ खड़े करके स्पष्ट तरीके से ये बात कह रही है कि अगर हम किसी के बारे में कुछ कर भी रहे हैं तो क्या उसके विरुद्ध सबूत नहीं है। इन बातों को लेकर के चर्चा तो चल ही रही है, लेकिन इसी बीच में लगातार भारतीय जनता पार्टी कई नेताओं को जो सुरक्षा बढ़ा रही है, उस सुरक्षा को लेकर के भी सवाल खड़े हो रहे हैं। कहा यह जा रहा है कि जिन जिन लोगों से भारतीय जनता पार्टी को मतलब है और जब भारतीय जनता पार्टी उन लोगों के साथ अगला चुनाव लड़ना चाहती है, उनके साथ अब सुरक्षा सुरक्षा का खेल खेल रही है। लेकिन इससे भी बड़ी बात कि भारतीय जनता पार्टी इन सारे क्रियाकलापों के बावजूद आखिर डरी हुई क्यों है। इसका सबसे पहला कारण अगर खोजने निकलेंगे आप तो इस कारण को खोजने में आप खुद उलझ जाएंगे। गेम ऐसा फंसा हुआ है कि भारतीय जनता पार्टी भी जितना आगे निकलती है, फाइनल पर पहुंचते पहुंचते वो फिर से एक बार प्रैक्टिस के दौर तक पहुंच जाती है। भारतीय जनता पार्टी हर तरह की रणनीति बना रही है, हर तरह से वो इस बात से निश्चिंत होना चाहती है कि Bihar उसके हाथ में है और Bihar में उसे कोई परेशानी नहीं होगी। इसी को लेकर के जहां नीतीश कुमार के साथ छूटने के बाद भारतीय जनता पार्टी ने और चार सहयोगियों को जोड़कर नीतीश कुमार का कमी पूरा करने का भरसक प्रयास किया है। इसको लेकर के अंतिम दौर की बातचीत भी हो गई है, जैसा कि हमने आपको खबरों में बताया भी, और भारतीय जनता पार्टी ने भी ये स्वीकार भी किया। लेकिन इन सब के बावजूद आखिर भारतीय जनता पार्टी डरी हुई क्यों है, और ये डर उसका तेजस्वी-नीतीश से ज़्यादा चिराग और पारस के कारण क्यों है? तो इस बात को समझने के लिए आपको थोड़ा सा 2020 के चुनाव में जाना पड़ेगा। 2020 के चुनाव में नीतीश कुमार ने ऐसा रणनीति रचा, ऐसा चक्रव्यूह रचा जिसमें एलजेपी को बाहर होना पड़ा। उसी बीच में आपको याद होगा कि चिराग पासवान पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हुआ करते थे और तत्काल जब चुनाव के ठीक पहले ऐसा हुआ कि रामविलास पासवान की असामयिक मौत हो गई, निधन हो गया। उनके निधन के बाद बहुत सारे खेल हुए और अंततः भारतीय जनता पार्टी को भी नीतीश कुमार के सामने झुकना पड़ा और एलजेपी एनडीए से बाहर हो गई। चिराग पासवान चुनाव लड़े और उन्होंने जिस तरह से चुनाव लड़ा वो खास करके अगर देखा जाए तो नीतीश कुमार के लिए बड़ा ही घातक था। इस बात को भारतीय जनता पार्टी भी अच्छी तरह से समझती है। चुनाव के बाद जो हुआ वो सभी जानते हैं कि कैसे भारतीय जनता पार्टी एक बार फिर से चुनाव के बाद जब सरकार बन गई तो नीतीश कुमार के सामने कदम ताल करने लगी और नीतीश कुमार के ही कहा जाता है कि प्रयासों से लोक जनशक्ति पार्टी दो फाड़ में बटी। आज वही लोक जनशक्ति पार्टी दोनों की दोनों नीतीश कुमार के विरुद्ध है, लेकिन इसका अभी तक गुस्सा जो है वो भारतीय जनता पार्टी से भी शांत नहीं हुआ है। इस बार जहां एक तरफ पशुपति कुमार पारस मंत्रिमंडल में शामिल होने के कारण चुप है, फिर भी भारतीय जनता पार्टी को इस बात का डर है कि कभी भी पशुपति कुमार पारस कोई बड़ा खेल कर सकते हैं, क्योंकि चर्चा ये भी चली थी जिसके कारण पशुपति कुमार पारस को अपने पांचों सांसदों के साथ आ, कहा जा रहा है कि लाइन हाजिर होना पड़ा था नरेंद्र मोदी के सामने और फोटो खिंचवा करके उन्होंने आस्था व्यक्त की थी। लेकिन इस चर्चा लगातार चल रही है कि वो नीतीश कुमार के संपर्क में रहते हैं, लेकिन इन सारी बातों से अलग चिराग पासवान भारतीय जनता पार्टी द्वारा किए गए लोक जनशक्ति पार्टी के अलग होने के उस कार्रवाई को भूल नहीं पा रहे हैं और यही कारण है कि उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के सामने शर्त रख दिया है। एक तरफ जहां तेजस्वी और नीतीश सीधे नजर आ रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बड़ा चैलेंज है, लेकिन उससे भी बड़ा चैलेंज जिन लोगों को अपने साथ रखने की भारतीय जनता पार्टी तैयारी कर रही है वो हैं। एक तरफ जहां तेजस्वी-नीतीश को भारतीय जनता पार्टी अपनी रणनीतियों से साध सकती है, लेकिन चिराग पासवान के कारण पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी अझुरा गई है। ये दोनों दोनों चाचा भतीजा की जोड़ी जो है, और ख़ास करके इस जोड़ी ने भारतीय जनता पार्टी को ऐसा पेच में फंसा दिया है कि कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि अगर इनको साधने में, यानी दोनों चाचा भतीजा की जोड़ी को साधने में भारतीय जनता पार्टी सफल नहीं हुई तो उसके लिए Bihar में तो मुश्किल ज़रूर हो सकती है। अब देखना दिलचस्प होगा कि भारतीय जनता पार्टी किस तरह से रणनीति बनाती है कि एक तरफ जहां वो तेजस्वी-नीतीश को तो साध ही रही है, वहीं चिराग पासवान और पशुपति कुमार पारस को भी साध ले, क्योंकि सीटों को लेकर के अभी भी चिराग पासवान टस से मस नहीं होना चाहते हैं। एक तरफ उन्हें चाचा वाली या फिर कहा जाए कि रामविलास पासवान जो लंबे समय तक हाजीपुर के रहे हैं और हाजीपुर की जनता उन्हें अपना मानती है, उस सीट पर उन्होंने उंगली रख दी है। वहां से पशुपति कुमार पारस वर्तमान सांसद हैं, जिन्हें हटना पड़ेगा यदि ऐसा होता है चिराग पासवान उस पर चुनाव लड़ते हैं तो। तो वहीं उन्होंने अपनी जो पुरानी सीटें हैं उसमें से एक वैशाली की सीट भी मांग लिया है। आपको याद होगा कि वैशाली के जो वैशाली के जो सांसद हैं उनके पति चिराग पासवान से मिले थे। ऐसे तो कई ऐसे सांसद हैं जो पशुपति कुमार पारस के गुट में हैं और लगातार चिराग पासवान से मिल रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ी समस्या ये है कि अगर पशुपति कुमार पारस को थोड़ा ढील देते हैं तो टाइट कर देते हैं चिराग पासवान, और चिराग पासवान को थोड़ा नज़दीक लाते हैं तो पशुपति कुमार पारस अपने पांच सांसदों को लेकर के जिंदाबाद जिंदाबाद मुर्दाबाद मुर्दाबाद करने लगते हैं। अब इन सारी स्थितियों से निपटने के लिए भारतीय जनता पार्टी कौन सा हथकंडा अपनाती है, लेकिन इतना तो तय है कि चिराग पासवान ने जिस तरह से स्क्रू टाइट किया है और पेच फंस गया है, उसमें भारतीय जनता पार्टी को कोई ठोस कंक्रीट और चिराग पासवान को मंजूर होने वाला ऑफर लेकर के आना पड़ेगा। हालांकि भारतीय जनता पार्टी अंतिम क्षण तक ये प्रयास करती रही है और जल्दी ही आपको देखने को मिल सकता है कि चिराग पासवान ने जो शर्तें रखी है उन शर्तों पर भारतीय जनता पार्टी जल्दी ही पहुंचेगी, क्योंकि चिराग पासवान भारतीय जनता पार्टी के लिए अब और ज़्यादा ज़रूरत हो गए हैं। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ, खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।
और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।